सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।
जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल GURUJI WORLD में। साथियों आज इस क्लास में 50 ऐसे क्वेश्चन आप लोग देखोगे जो कि हर एक विषय से होंगे, यानी कि इतिहास के भी क्वेश्चन देखोगे, भूगोल, संविधान और उसके अलावा अर्थव्यवस्था के, विज्ञान के सभी विषयों के साथियों आज इस क्लास में हम लोग 50 ऐसे क्वेश्चन देखेंगे जो आपकी परीक्षाओं में पूछे जाएंगे। चलिए तो यहाँ पर साथियों क्लास में बने रहिए, पूरा ध्यान से आप सभी लोग इन सभी सवालों के जवाब देंगे और लगभग आपका जो टारगेट होना चाहिए वो 20 से 22 प्रश्नों के आसपास का होना चाहिए। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, इसका आंसर आपको बताना है कि निम्नलिखित में से किसकी स्थापना भारत के योजना आयोग के विकल्प के रूप में की गई थी, यानी कि योजना आयोग के स्थान पर किसकी स्थापना की गई थी, यूपीएससी की, ज्ञान आयोग की, कृषि लागत और मूल्य आयोग की या नीति आयोग की। तो आपको ध्यान रखना है साथियों, योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग की स्थापना की गई थी, जिनका भी आंसर यहाँ पर डी है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए कि भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उनके पद से कौन हटा सकता है। जो भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त होते हैं इनको पद से संसद के दोनों सदन की सहमति से हटाया जा सकता है, या केंद्रीय मंत्रिपरिषद के, या भारत के राष्ट्रपति या भारत के मुख्य न्यायाधीश। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है लोकसभा और राज्यसभा के द्वारा साथियों भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त को हटाया जा सकता है, इसलिए आंसर यहाँ पर जिनका भी ऑप्शन नंबर ए के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद देखिए कि आम आदमी पार्टी का गठन किस वर्ष में किया गया था, बताइए। चलिए देखिए आम आदमी पार्टी को हम लोग आप भी कहते हैं, क्या आप भी कहते हैं? तो इसका गठन साथियों कब किया गया था, नवंबर 2012 में इसका गठन किया गया था, यह बात आपको ध्यान रखना है। इसलिए आंसर यहां पर किसके साथ जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए कि राजनीतिक नेता नवीन पटनायक निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य से संबंधित हैं। तो अगर बात करें साथियों नवीन पटनायक की, तो आपको ध्यान होना चाहिए नवीन पटनायक साथियों बताने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो आंसर आपका किसके साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यानी कि ओडिशा के साथ जाएगा, ठीक है। तो ओडिशा के साथियों मुख्यमंत्री रहे हैं नवीन पटनायक, ये बात आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न का है कि ग्रहों के ग्रह पंथों का सामान्य आकार क्या होता है, बताइए। ग्रहों के ग्रह पंथों का सामान्य आकार कैसा होता है, तो अंडाकार होता है। इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी के। सौर मंडल का हेलियोसेंट्रिक मॉडल सबसे पहले किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था, आपसे पूछा जा रहा है। साथियों यहाँ पर 50 क्वेश्चन हम ऐसे आपके लिए लाए हैं जो आपकी परीक्षा के लिए बेहद खास और बेहद महत्वपूर्ण हैं। अगर आपको कोई प्रश्न में, किसी भी प्रश्न में दिक्कत लग रही है तो ये नहीं समझना है कि इस क्लास को छोड़कर चले जाना है, बल्कि इन क्लास के सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना हो। जितने क्वेश्चन आपको नहीं आते हैं अपने मनोमस्तिष्क में उसको स्टोर करना है, ठीक है। चलिए तो अगर बात करें सौर मंडल का हीलियोसेंट्रिक मॉडल किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया, तो निकोलस कॉपरनिकस के द्वारा प्रस्तुत किया गया। अब उसके बाद देखिए कि हमारे सौरमंडल किस गैलेक्सी का एक हिस्सा है। हमारा सौरमंडल जो है ये किस गैलेक्सी का एक हिस्सा है, बोडस का, एंड्रोमेडा का, आकाश गंगा का या ट्राइगोलम का, बताइए। तो आकाश गंगा का एक हिस्सा है, ये बात आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा।
उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित में से किस विकल्प में, किस विकल्प में ग्रहीय पवनों के सही प्रकार हैं, बताइए। तो ग्रहीय पवनों के सही प्रकार साथियों किसमें है? तो व्यापारिक पवने, पछुआ पवने और ध्रुवीय ईस्टर्ली, ये प्रश्न मैं आपको पहले भी करवा चुका हूं। उसके बाद देखिए माउंट सेंट हेलेना द्वीप सक्रिय ज्वालामुखी कहां पर स्थित है? माउंट सेंट हेलेना द्वीप जो है साथियों सक्रिय ज्वालामुखी है, ये कहां पर स्थित है? जापान में, भारत में, अमेरिका में या चिली में? तो कहां पर स्थित है साथियों? ये संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि आर्द्रता का मापन किससे किया जाता है? आंशिक वाष्प दाब निर्धारण से, शुष्क तथा आर्द्र बल्ब तापमान से, या भौतिक प्रसारण से, या वाष्पीकरण से? तो आंसर यहाँ पर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। यानी कि आपको ध्यान रखना है कि आर्द्रता का मापन सामान्यतः किससे किया जाता है? तो शुष्क तथा आर्द्र बल्ब तापमान मापन से किया जाता है। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि चियापास पठार कौन से देश में है? तुर्की में है या चीन में है साथियों? तो यहाँ पर तो दो ऑप्शन तो आपके यहाँ पर है ही नहीं। तो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ साथियों, मैक्सिको आप लोग ध्यान रखेंगे। तो अगर बात करें चियापास पठार कहाँ पर स्थित है, तो मैक्सिको आपका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए कि अफ्रीका में जो किलिमंजारो साथियों हैं, इसका नाम ये क्या है? मतलब सबसे लंबी नदी है या सबसे बड़े घास के मैदान है, सबसे घने जंगल है या ज्वालामुखी पर्वत है? चलिए, तो अफ्रीका में किलिमंजारो साथियों जो है ये ज्वालामुखी पर्वत है, ये बात आपको ध्यान रखना है। ये सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत है, ये बात आपको ध्यान रखना है। जो अफ्रीका महाद्वीप है साथियों, आप पूछा जाए अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी कौन सा है, तो माउंट किलिमंजारो आपको ध्यान रखना है। इसलिए आंसर अगर आपका जा रहा है यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी के साथ, तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए कि विश्व की सबसे गहरी झील इनमें से कौन सी है? बैकाल झील, न्यासा झील, क्रेटर झील या टैंगानिका झील, बताइए। अच्छा क्वेश्चन है, तो जल-, जल्दी से इसका आंसर करने की कोशिश करेंगे आप सभी लोग। तो आंसर आपका जो जाना चाहिए वह बैकाल झील के साथ जाना चाहिए और सभी का आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है जो कि बिल्कुल सही है भाई, बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार। उसके बाद देखिए कि साइबेरियाई आइबेक्स क्या है? ये पहाड़ी शेर है। इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं कि किसी शब्द दे दिया जाते हैं, दो तरह के शब्द दे दिए जाते हैं या एक लाइन में कुछ दे दिया जाता है और पूछा जाता है कि ये क्या है। ठीक है, तो साइबेरियाई आइबेक्स क्या है ये आपसे पूछा जा सकता है। तो पहाड़ी शेर को कहते हैं, बड़ी और भारी बकरियों को कहते हैं, पहाड़ी हिरण को कहते हैं या एक प्रकार के घोड़े को कहते हैं। तो आपको ध्यान ये रखना है कि जो साइबेरियाई आइबेक्स है साथियों, ये बड़ी और भारी बकरियां हैं, इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। काला सोना क्या है आपसे पूछा जा रहा है, तो काला सोना साथियों अपरिष्कृत सोने को कहते हैं, पेट्रोल को कहते हैं, कोयलों को कहते हैं या कार्बन को कहते हैं। तो काले सोने के नाम से साथियों पेट्रोल को जाना जाता है। ठीक है, पेट्रोलियम को काला सोना कहा जाता है, इसलिए अगर आपका आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहा है तो बिल्कुल करेक्ट हो जाता है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए कि क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है? तो भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश साथियों कौन सा है? पुदुचेरी, लक्ष चंडीगढ़, लक्षद्वीप या अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। तो आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। क्षेत्रफल से अगर बात करेंगे तो भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो लक्षद्वीप है। चलिए लक्षद्वीप है। उसके बाद देखिए कि कोलेरू झील की जब बात करें तो साथियों किस राज्य में स्थित है बताइए। आंध्र प्रदेश में, महाराष्ट्र में, केरल में या राजस्थान में? बताने की कोशिश करेंगे, जल्दी से इसका राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए तो कोले, कोलेरू झील साथियों कहां पर स्थित है? आंध्र प्रदेश में स्थित है कोलेरू झील, इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ भाई? ऑप्शन नंबर ए के साथ। उसके बाद देखिए कि चिल्का झील निम्नलिखित में से किस पक्षी जंतु के लिए प्रसिद्ध है? चिल्का झील की अगर साथियों यहाँ पर हम लोग बात करते हैं तो ये किसके लिए प्रसिद्ध है, आपको आपसे पूछा जा रहा है और बताने की कोशिश करेंगे। देखिए अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि एशिया का सबसे बड़ा या विश्व का सबसे बड़ा, ठीक है, एशिया का सबसे बड़ा लेगून कौन सा है, तो साथियों चिल्का झील आपको बताना है, ठीक है, और ये विश्व का दूसरा सबसे बड़ा लेगून है चिल्का झील। तो कुल मिला के अगर बात करते हैं तो ये तो साथियों किसके लिए जाना जाता है चिल्का झील, तो राजहंस के लिए जाना जाता है, इसलिए जिनका भी आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नंबर बी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। चलिए प्रवासी पक्षी भी हम लोग कह सकते हैं। उसके बाद देखिए सावित्री नदी साथियों कहाँ पर स्थित है? महाराष्ट्र में, त्रिपुरा में, गुजरात में या गोवा में? जो सावित्री नदी है ये कहाँ पर स्थित है बताने की कोशिश करेंगे। तो सावित्री नदी साथियों महाराष्ट्र राज्य के महाबलेश्वर से निकल के निकलते हुए साथियों रायगढ़ होते हुए अरब सागर में मिलती है जाकर। तो किस राज्य में है साथियों? महाराष्ट्र, आपको ध्यान रखना है। आंसर आपका अगर जा रहा है ऑप्शन नंबर ए के साथ तो बिल्कुल सही हो जाता है। उसके बाद देखिए गोदावरी नदी किस राज्य में से होकर नहीं गुजरती है बताइए। यानी कि गोदावरी नदी साथियों किन किन राज्यों से होकर गुजरती है? तो महाराष्ट्र से, छत्तीसगढ़ से, आंध्र प्रदेश से, लेकिन गुजरात से होकर नहीं गुजरती है। अब नहीं गुजरती है साथियों तो यही आपके इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न जो कि आपके स्क्रीन पर, भाई क्लास को एक बार आप सभी लोग क्या कर देंगे, क्लास को लाइक करके क्लास को एक बार शेयर कर देंगे। तो उम्मीद करता हूं क्लास आप सभी लोग शेयर कर रहे होंगे, तो फटाफट साथियों क्लास को शेयर कर दीजिए और इस बाईसवें नंबर के प्रश्न का आप सभी लोग उत्तर बता दीजिए। आपसे पूछा जा रहा है कि भारत में स्वर्ण क्षेत्र है, भारत में स्वर्ण क्षेत्र है जहां पर साथियों सोने सबसे ज्यादा पाए जाते हैं, तो कितने क्षेत्र हैं, ऐसी कितनी जगहें हैं? देखिए अगर बात करें सबसे ज्यादा जो कोयला, जो सबसे ज्यादा तो सोना है वो कर्नाटक में है, ठीक है, और आंध्र प्रदेश में भी है और झारखंड में भी साथियों। तो तीन ऐसी जगह है जहां पर ये साथियों स्वर्ण क्षेत्र कहलाएंगी, इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। राजस्थान की अगर बात करें साथियों तो रिजर्व के लिए जाना जाता है, यानी कि तांबे के लिए जाना जाता है, मैग्नीज के लिए, सोने के लिए या लोहे के लिए।
तो यहाँ पर साथियों आप लोग ध्यान रखेंगे, राजस्थान तांबा रिजर्व के लिए जाना जाता है, इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। और जो लोग भी यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए के साथ हैं तो बिल्कुल करेक्ट हैं। अब उसके बाद देखिए साथियों, निम्नलिखित में से किस राज्य में सड़क घनत्व सबसे ज्यादा है? तो सड़कों का घनत्व सबसे ज्यादा कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, केरल में या साथियों कर्नाटक में? बताइए। चलिए देखिए, अगर बात करते हैं यहाँ पर हम लोग क्या कि सड़क घनत्व के मामले में पहले स्थान पर कौन है, तो पहले स्थान पर साथियों केरल है, पहले स्थान पर केरल हो जाएगा। और साथियों दूसरे स्थान पर कौन सा हो जाएगा? त्रिपुरा हो जाएगा दूसरे स्थान पर। तो दोनों ही आप लोग ध्यान रखेंगे राज्यों के बारे में। उसके बाद देखिए साथियों, पणजी की अगर बात करते हैं तो साथियों पणजी कहाँ की राजधानी है? पणजी जो है वो माहे की राजधानी है, दमन की या साथियों गोवा की या दीव की। तो अगर बात करें, आपसे पूछा जाता है कि गोवा की राजधानी क्या है, तो गोवा की राजधानी पणजी है, इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। और जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद देखिए कि 1955 में कौन से बैंक का नाम बदलकर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कर दिया गया था, बताइए। 1955 में साथियों किस बैंक की स्थापना की गई थी, बताने की कोशिश करेंगे। तो 1955 में किस बैंक का नाम बदलकर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कर दिया गया था, तो साथियों इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का नाम बदलकर क्या कर दिया गया था? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कर दिया गया था। इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी के साथ जा रहा है, जो कि बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। अब उसके बाद देखिए कि भारत में प्रथम जनगणना का आयोजन कब किया गया था, ये आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। देखिए अगर आपसे पूछा जाए कि भारत में प्रथम जनगणना कब की गई थी, तो साथियों 1872 को की गई थी। अगर आपसे पूछा जाए भारत में पहली नियमित जनगणना कब की गई थी, तो आपको बताना है साथियों 1881। अगर बात करें 1872 में किसके कार्यकाल में की गई थी, तो लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में, और 1881 में जो की गई थी वो लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में की गई थी, ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर अगर बात करें साथियों 1872 में जो पहली जनगणना की गई थी साथियों, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, लेकिन ये असफल रही थी, ठीक है। और स्वतंत्र भारत में पहली जनगणना कब की गई थी, तो साथियों 1951 में की गई थी। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि वित्तीय क्षेत्र में एफसीसीबी की फुल फॉर्म आपसे पूछी जा रही है। तो एफसीसीबी की फुल फॉर्म साथियों क्या हो जाएगी? फॉरेन करेंसी कॉमर्शियल बॉन्ड होगी, फॉरेन करेंसी कन्वर्टेबल बैंक्स हो जाएगी, फॉरेन करेंसी कन्वर्टेबल बॉन्ड हो जाएगी या फॉरेन करेंसी कॉर्पोरेट बॉन्ड्स हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको साथियों ध्यान रखना है फॉरेन करेंसी कन्वर्टेबल बॉन्ड इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है, यानी कि एफसीसीबी की फुल फॉर्म हो जाएगी ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद देखिए कि भारतीय होली कैसे मनाते हैं। भारतीय लोग जो हैं साथियों ये होली कैसे मनाते हैं? एक दूसरे का मजाक बनाकर या एक दूसरे पर रंग और पानी फेंककर या दीप जलाकर या दीप प्रज्वलित करके या कबूतरों को मुक्त करके। तो आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा और आंसर यहाँ पर सबसे करेक्ट जो जा रहा है वो ऑप्शन नंबर बी के साथ ही जा रहा है।
उसके बाद देखिए शिगमो क्या है साथियों, आपसे पूछा जा रहा है शिगमो क्या है कि गोवा का बसंत ऋतु का महोत्सव है शिगमो, या नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी या एक प्रकार की रंगोली या भगवान शिव के नामों में से एक है। तो आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। जो शिगमो है साथियों ना, शिगमो ये गोवा का बसंत ऋतु का महोत्सव है, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसके बाद देखिए साथियों कि जल्लीकट्टू क्या है आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। एक टैग खेल है, सांड को वश में करने का एक लोकप्रिय खेल है, एक प्रकार की मिठाई या एक प्रकार की जैली है। तो जल्लीकट्टू साथियों क्या है ये? ये एक प्रकार का खेल है जो कि सांड को वश में करने वाला एक खेल है और ये कहाँ पर होता है? तो तमिलनाडु में होता है, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। चलिए उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न है कि कुंभ का मेला मध्य प्रदेश के इन शहरों में से किसमें लगता है? तो कुंभ का मेला साथियों अगर बात करें कहाँ लगता है, बताने की कोशिश कीजिए, बताइए। चलिए तो मध्य प्रदेश के उज्जैन में लगता है, आपको ध्यान रखना है कुंभ मेला जो है ये मध्य प्रदेश के उज्जैन में लगता है और साथ ही उज्जैन जो है वो क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है, ये भी आपको ध्यान रखना है। आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। उसके अलावा अगर बात करें हरिद्वार, प्रयागराज, उज्जैन और नासिक, ये चार ऐसी जगह हैं जहां पर कुंभ मेला लगता है, हरिद्वार, प्रयाग, उज्जैन और नासिक। नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, बताइए इसका राइट आंसर। कौन सा देश प्रत्येक वर्ष विश्व का सबसे बड़ा बर्फ त्योहार आयोजित करता है? तो विश्व का सबसे बड़ा साथियों बर्फ का त्योहार आयोजित करता है चीन, फिनलैंड, रूस या स्विट्जरलैंड। तो आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। और जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है तो बिल्कुल करेक्ट है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए कि भारतीय शास्त्रीय नृत्य शैली कुचिपुड़ी की उत्पत्ति किस राज्य में हुई है? यानी कि कुचिपुड़ी जो साथियों शास्त्रीय नृत्य है ये कहाँ पर किया जाता है? आंध्र प्रदेश में, केरल में, ओडिशा में या साथियों कर्नाटक में। तो यहाँ पर साथियों अगर आंसर की हम लोग बात करते हैं तो आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए यानी कि आंध्र प्रदेश के साथ जाएगा और सभी का आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए के से ए के ही साथ जा रहा है, जो कि बिल्कुल सही है। उसके बाद देखिए कि गुजरात की पारंपरिक बुनाई को तुषार के रूप में जाना जाता है, कांजीवरम के रूप में, जमदानी के रूप में या पटोला के रूप में। तो यहाँ पर साथियों आपका राइट आंसर क्या जाएगा? आपका आंसर जो जाएगा वो पटोला जाएगा, यानी कि गुजरात की जो पारंपरिक बुनाई है साथियों इसको पटोला के रूप में जाना जाता है। चलिए अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर कि भारत का पहला पोशाक संग्रह किस राज्य में स्थित है, बताइए। भारत का पहला पोशाक संग्रह गोवा में है, उत्तर प्रदेश में है, महाराष्ट्र में है या पश्चिम बंगाल में है? तो आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाना चाहिए? गोवा के साथ जाना चाहिए। तो अगर आपका आंसर ए है या ऑप्शन नंबर ए के साथ आपका आंसर है तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है आपका। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि Indira Gandhi a life in nature ये एक पुस्तक है और इस पुस्तक के लेखक कौन है? नटवर सिंह है, प्रियंका वाड्रा है, जयराम रमेश है या सोनिया गांधी है? चलिए तो आंसर आपका साथियों किस ऑप्शन के साथ जाएगा बताने की कोशिश करेंगे। तो जयराम रमेश के साथ आपका आंसर जाएगा, यानी कि जो Indira Gandhi a life in nature पुस्तक है, इसके लेखक साथियों कौन है? तो जयराम रमेश है, ये बात आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा अगर बात करें ओल्ड हिस्ट्री न्यू geography ये किसकी पुस्तक है? तो साथियों ये भी जयराम रमेश की है। ओल्ड हिस्ट्री न्यू geography के अलावा आपको ग्रीन सिग्नल्स ध्यान रखना है, ग्रीन सिग्नल्स इकोलॉजी ग्रोथ ये किसकी पुस्तक है साथियों? ये भी जयराम रमेश की ही पुस्तक है। अब उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसने द विंग्स ऑफ फायर संकलित किया था, बताइए। द विंग्स ऑफ फायर संकलित किया था, यानी कि इस पुस्तक के लेखक कौन है? The wings of fire K R Narayan, Pranab Mukherjee, APJ Abdul Kalam या आई के गुजराल। तो यहाँ पर आंसर आपको ऑप्शन नंबर सी के साथ जा रहा है, जो आप जो भी बिल्कुल सही है। चलिए उसके बाद देखिए राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस साथियों कब मनाया जाता है, आपसे पूछा जा रहा है, तो बताइए। चलिए क्या होगा साथियों इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर 14 दिसंबर को, 2 अक्टूबर को, 12 नवंबर को या 6 अक्टूबर को। तो राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस की बात करें तो साथियों 14 दिसंबर को मनाया जाता है। कौन सा दिवस 14 दिसंबर को मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस साथियों 14 दिसंबर को मनाया जाता है। अब उसके बाद देखेंगे कि भारत में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है, बताइए। भारत में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस साथियों कब मनाया जाता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। 21 मार्च को, 19 फरवरी को, 20 फरवरी को या 28 फरवरी को, बताइए। चलिए चलिए तो अगर बात करें राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है साथियों, तो आप लोग यहाँ पर ध्यान रखेंगे 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। तो यहाँ पर जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर डी के साथ है तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय कहां पर स्थित है, बताइए भाई। तो स्विट्जरलैंड के जिनेवा में, यूएसए के वॉशिंगटन डीसी में, या फ्रांस के लियोन में, या हेलसिंकी फिनलैंड के हेलसिंकी में। तो साथियों स्विट्जरलैंड के जिनेवा में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर स्थित है। इसलिए आंसर आप सभी का जो जा रहा है बिल्कुल करेक्टली जा रहा है ऑप्शन नंबर ए के साथ। उसके बाद देखिए कि विश्व बैंक का मुख्यालय कहां पर स्थित है, बताने की कोशिश करेंगे, बताइए। चलिए तो विश्व बैंक का मुख्यालय साथियों रूस में, यूएसए में, जापान में या इंग्लैंड में, तो कहां पर स्थित है? अमेरिका में स्थित है, यानी कि यूएसए में स्थित है। और ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है, जितने भी क्वेश्चन मैं आपको करवा रहा हूं ये किसी ना किसी एग्जाम्स में साथियों पूछे जा चुके हैं, और वो क्वेश्चंस आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं जो किसी ना किसी एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं, क्योंकि वही क्वेश्चन साथियों जो है वो रिपीट हुआ करते हैं। अब उसके बाद देखेंगे कि मंगल ऑर्बिटर मिशन मंगलयान को किस वर्ष में प्रक्षेपित किया गया था, 2012 में, 2013 में, 2014 में या साथियों 2015 में। तो कब किया गया था जो मंगल ऑर्बिटर मिशन था साथियों मंगलयान को 5 नवंबर 2013 को आंध्र प्रदेश के श्री हरिकोटा में जो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र है यहां पर से इसको प्रक्षेपित किया गया था। तो आंसर कुल मिला के आपका कितना जाएगा, ऑप्शन नंबर बी जाएगा, यानी कि 2013 में मंगल ऑर्बिटर मिशन मंगलयान को प्रक्षेपित किया गया था। कहाँ से साथियों? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से। और सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर स्थित है? आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में स्थित है। अब उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न है कि पहले भारतीय अंतरिक्ष यान अपने पहले प्रयास में मंगल ग्रह की कक्षा में प्रवेश किया या दूसरे प्रयास या तीसरे प्रयास या चौथे प्रयास? तो यहाँ पर आपका आंसर जो जाएगा वो साथियों आपको ध्यान रखना है, जो पहले भारतीय अंतरिक्ष यान जो थे ये अपने पहले ही प्रयास में मंगल ग्रह की कक्षा में इन्होंने प्रवेश कर दिया था, इसलिए आंसर अगर आपका जा रहा है ऑप्शन नंबर ए के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए उसके बाद देखिए साथियों, क्लास को आप सभी लोग शेयर करते रहिए, ठीक है, बिना कहे डेली इस क्लास में अटेंड आ जाया कीजिए, यानी कि उपस्थित हो जाया कीजिए, अटेंड किया कीजिए डेली इस क्लास को, और बिना कहे क्लास को शेयर जरूर कर दिया करिए। उसके बाद देखिए चंद्रमा पर कदम रखने वाले पहले व्यक्ति कौन थे बताइए? कैथरीन जॉनसन, नील आर्मस्ट्रॉन्ग या बज एल्ड्रिन या जॉर्ज टेलर। चलिए तो यहाँ पर साथियों आपका राइट आंसर जो जाएगा, आपको ध्यान ये रखना है कि अगर बात करें उन्नीस सौ उनहत्तर की, तो उन्नीस सौ उनहत्तर में नील आर्मस्ट्रॉन्ग अपोलो 11 मिशन के तहत चांद पर ये गए थे, और चांद पर जाने वाले पहले व्यक्ति कौन है? तो नील आर्मस्ट्रॉन्ग है। कब गए थे? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में गए थे। किस मिशन के तहत? तो अपोलो 11 मिशन के तहत गए थे चांद पर सबसे पहले, ये बात आपको ध्यान रखना है। चलिए तो ये साथियों अमेरिकी खगोल यात्री हैं ये आर्मस्ट्रॉन्ग जो हैं, ठीक है। अब इसके बाद देखेंगे अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आपसे पूछा जा रहा है कि भारतीय संविधान में पंचवर्षीय योजना का प्रावधान किस देश से लिया गया है? तो यूएसए से, आयरलैंड से, दक्षिण अफ्रीका से या यूएसएसआर से। चलिए तो बात आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, अगर बात करते हैं साथियों पंचवर्षीय योजना की, तो भारत के जो पहले प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, इन्होंने साथियों उन्नीस सौ इक्यावन में भारत की संसद में पहली पंचवर्षीय योजना जो है वो प्रस्तुत की थी। और पहली पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? तो हैरोड डोमर मॉडल पर आधारित थी, ये बात भी आपको ध्यान रखना है। अगर बात करते हैं साथियों पहली पंचवर्षीय योजना का प्रावधान यूएसएसआर से लिया गया है, यानी कि रूस से लिया गया है। तो जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी के साथ था तो बिल्कुल करेक्ट था। अब उसके बाद देखिए कि भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार किस संशोधन, किस संविधान से अंगीकार किए गए हैं? संयुक्त राज्य अमेरिका से, स्विट्जरलैंड से, ब्रिटेन से या साथियों सोवियत संघ से। चलिए यहाँ पर आपका आंसर जो जाएगा वो संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ जाना चाहिए। संयुक्त राज्य इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाता है। तो मौलिक अधिकार साथियों कहाँ से लिए गए हैं? अमेरिका के संविधान से लिए गए हैं। मौलिक अधिकार का वर्णन किस अनुच्छेद में किया गया है? तो अनुच्छेद 12 से लेकर 35 में किया गया है। कौन से भाग में मौलिक अधिकार का जिक्र किया गया है? तो भाग तीन में मौलिक अधिकार का जिक्र किया गया है। ये बात भी आपको ध्यान रखना है। अब उसके बाद देखिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आपसे पूछा जा रहा है कि भारत के संविधान में भाईचारे की भावना किस देश से प्रेरित है? इटली से, आयरलैंड से, फ्रांस से या साथियों अमेरिका से बताइए। चलिए भाईचारे की भावना किस देश से प्रेरित है? तो फ्रांस से प्रेरित है, ये बात आपको ध्यान रखना है। इसलिए आंसर अगर आपका है यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी तो बिल्कुल करेक्ट हो जाता है भाई, बहुत बढ़िया।
वेरी गुड क्लास। उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार प्राकृतिक पर्यावरण की सुरक्षा प्रत्येक नागरिक का मौलिक कर्तव्य है? अनुच्छेद 55, अनुच्छेद इक्यावन ए, अनुच्छेद 48 का ए, अनुच्छेद बावन। तो अनुच्छेद इक्यावन का ए आप लोग ध्यान रखेंगे, इसके तहत साथियों क्या कहा गया है? तो साथियों इसके तहत कहा गया है कि प्राकृतिक पर्यावरण की सुरक्षा प्रत्येक नागरिक का मौलिक कर्तव्य है। तो साथियों अनुच्छेद इक्यावन का का आपको ध्यान रखना है, इसमें मौलिक कर्तव्यों के बारे में बताया गया है और 11 मौलिक कर्तव्य हैं। चलिए अब उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न और आज की क्लास का अंतिम प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर है। आपसे पूछा जा रहा है कि भारतीय संविधान के अनुसार इनमें से कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है। तो अभी मैंने आपको बताया था साथियों मौलिक कर्तव्य कितने हैं, ग्यारह है। इनमें से एक मौलिक कर्तव्य नहीं है और तीन मौलिक कर्तव्य हैं। तो सद्भावना और भाईचारे की भावना को बढ़ावा देना ये एक मौलिक कर्तव्य है। संस्कृति की समृद्ध विरासत को संरक्षित करना ये भी एक मौलिक कर्तव्य है। वैज्ञानिक स्वभाव विकसित करना ये भी एक मौलिक कर्तव्य है। लेकिन साथियों मानवों के अवैध क्रय विक्रय और बलाश्रम का निषेध करना ये एक मौलिक साथियों मौलिक कर्तव्य की श्रेणी में नहीं आएगा। अब नहीं आएगा तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो जिनका भी आंसर यहाँ पर डी है तो बिल्कुल करेक्ट है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। तो ये थे साथियों सामान्य ज्ञान के 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्न आप सभी की परीक्षा के लिए। उम्मीद करता हूं क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो क्लास को लाइक करके एक बार क्लास को शेयर करेंगे। तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।
सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।